कि निप्टिय टेखनोलोजी एडवांस चिप लेवल लाप्टॉप प्रिपेर ट्रेनिंग इंस्टिटूट कि हम लोग लोगों को बता दे कि क्या करता है तो पावर देता है से कि दिएदर करने के लिए के जाता है और यह सिगनल लो होने पर होता है यहां पर फंद लगा है की है एक्टिव होगा आरेक्स वन और आरेक्स टू इस पिन को एक क्रिस्टल से जोडा जाता है इन दोनों पिनों को एक क्रिस्टल से जोडा जाता है उस क्रिस्टल के फ्रिक्वेंसी 32.7 इसका उप्योग लो एंप्लिट्यूट को हाइएंप्लिट्यूट में बदलने के लिए किया जाता है चार नंबर में लिखे सब्सक्राइब यह एक आउट्पुट सिगनल है इस पिन पर 32.76 किलो हर्ट की फ्रिक्वेंसी मिलेगी इसक्वाइर वेब में इस सिगनल का उप्योग स्वीच के माध्यम से यह पतर लगाने के लिए किया जाता है कि आपका सिस्टम का कभर कि ओपन है या क्लोज है कि बहुत सारे ब्रांडेड मदर बोड में जब आप सिस्टम की कभर पहटा देते हैं तो मैसे जाता है या कभी-कभी तो ओन भी नहीं होता कभी देखें कभी कि किसी के पास ऐसा को प्रॉब्लम आया है कि जब उसका ठेकन आप पुल देते हैं तो कवरोंने होना बंद हो जाता है तो इसकी How की तो एक मैं एक होजाती है कि सिस्टम नहीं होगा पंप प्रिक्वेंसी भी नहीं बनेगे उसके अंदर तो इसके बारे में जानना जरूरी है कि इंट्रूडर इंट्रूडर के ऊपर हमेशा हाई लोजिक होना चाहिए अगर इंट्रूडर को लो लॉजिक दे दिये इंट्रूडर को यह समझ में आएगा किसका बॉक्स ओपन है खत्रा है अभी नहीं होना चाहिए पाच्वा है इंटर्नल वोल्टेज रेगुलेटर इनेबल यह सिग्नल कि आर्टीसी वेल का एक पार्टी सिग्नल को कि आर्टीसी वीची से जोड़ा जाता है और इसको हाई रखा जाता है इंटर्नल वोल्टेज रेगुलेटर इनेबल तो यह सिग्नल आर्टीसी वेल का एक पार्ट है जो पीच के इंटर्नल वोल्टेज रेगुलेटर को इनेबल करने के लिए इह इनपुद अप्लाई है इसके आने के बाद इफ पिसिघ का अंदर जो इंटर्नल वॉल्टेज रेगुलेटर को फिक्सिल्द को एक् Byam के लिए इनपुड सप्लाई है और इसका होना ज़रुरी है इसाने है का BRM inənेबल तो यह क्या है कि यह भी एक डीब स्लिप व्यल का हिवार्मेंट है और यह को पावर दिया जाता इसके माधयम से मतलब आए टिसमें और डीप स्नि वेल ऴीरे में सेर्च इसके माधयम स्वेंशन दिया जाता है झाल झाल